और पत्थर फैकरे मिली भगते पुलिस वालों की बिल्कुल कल जैपुर के मालपूरा गेड़ ठाना इलाके में खाली प्लोट पर कब्जा करने आए बदमाशों ने परिवार पर पत्थराव कर दिया था बदमाशों ने प्लोट पर कब्जा करने का पूरा प्रियास किया लेकिन वो इसमें काम्याब नहीं हो सके बदमाशों ने महिलाओं तक नहीं छोड़ा उन पर इतनी पत्थर बाजी की वह पूरी तरह से जखमी हो गई कई कई जगे उनको चोट आई है लेकिन सबसे बड़ी हैरान कर देने वाली बात यह सामने आ रही है कि पुलिस वाले भी घटना की समय मोजूद थे हालांकि पुलिस ने साफ इंकार कर दिया है लेकिन कोई वीडियो को कैसे जुटला सकता है वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि पुलिस वही मोजूद थी और बदमाशों को हमला करते हुए देख रही थी वही हमारा जंता दर्बार आज फिर से इस घटना के सुद लेने पहुंचा तो एक और हैरान कर देने वाली बात सामने आई है पिडित महिलाओं का कहना है कि 24 घंटे बीच जाने के बाद भी पुलिस ने अभी तक इस मामले में कोई बयान दर्ज नहीं किया है वही विपक्ष की और से लगाता धंकिया दी जा रही है लेकिन पुलिस वालों का कहना है कि इस मामले में आप तक 10 लोगों को हिरासत में लिया जा चुका है और उनसे पूस्ता जारी है आई ये दिखाते हैं क्या कुछ कहा पीडित परिवार रुस्ताने लोगों का गलत हुआया और जिस टाइम सब जेंट चले गए 11-12 बचे वो उस टाइम मोक्ता देखके और 40-50 जेंट सारे गाड़ी पर के सरीय लखडियां सब मर के लेके लेके आए पूरी प्लानिंग से आया है और घर पे किसी को पता नहीं है आती ही वो तो पत्थर ले लेके महारा कूटी करने लगे तो घर पे लोग थे गरीब 15-20 बच्चे थे घर पे दो-चार आदमी थे बस और बच्चे थे तो जो बच्चे आ रहे हैं खुरुश आ रहे हैं तो क्य प्रेशासन पुलिस कड़ी है या तायाद पुलिस कड़ी और उनी के सामने वो लकडियां बजा रहे हैं और पत्थर फेक रहे हैं मिली भगते पुलिस वालों की बिल्कुल प्रेशल को सब करती हैं और भाठी को तोड़ पूर करती हैं यक्रुच कर स्पा थर माइलाओ को क्या आए जित्स पी अधर में मैյडा या ना सब के चोटे आए यहां लगी है सिर में लगी है और पैरो में लगी है सब जढ़ गर में पैर में जढ़ पाजी सब जागे चोटे आई ऐए वहाद जिदे तोर दिया है प्रोग्राम था इनका पहले से रेकी चल रही थी इनकी जो पत्थर बाजी हुई जो आपने वीडियोज देखे हैं उसे एक चीज होती है कि हम जम्मु कश्मिर में सुन देते कि पत्थर बाजी होती है वहाँ पर बंद हो गई और में लग रहा है कि यह हमारे सेम साब के चेत्र गंदर यह अब चालो हो रही है बहुत चरमनात बात है पुलिस प्रसेशन के ल करेंगी आप बताएं किसको ग्रिफतार करें तो पुलिस का इतने रहे गया हम बताएंगे किस तो ग्रिफतार आपको पता नहीं है सब ती तरब बितर हो गया हमने कहा जब दो आजमियों को पुलिस यह पकड़ के लेकर यह और यह लागे आराम से उनको बढ़िया बैटा ह हम कड़ें और उनको कुर्चियों बैटा है यह बहुत श्रमनाग बात है ऐसी इस्तिति नहीं होनी जी किसी भी सवा आज सर्वा यह उपस्तित है किसी के साथ भी हो सकता है और यह चीज आगे नहीं बढ़नी चीए यह बहुत प्रसासन के लिए और पुलिस के लिए बहुत समनाग बात है यह मैं इन सब आदमियों को जो इन्होंने पकड़े हैं मैं उनको देखने के लिए भी टिमांड रखी अपनी तो क्या है यह लोग कहते हैं कि नौ है अंदर नौ नहीं है पांच है अंदर सिर्फ और बाकी के कहा है चार मैंने पूछा चार कहा है तो कह रहे म पर पांच तो बाकी के चार कहा है देखिए जिस प्रकार से यह जंगल दाज चल रहा है और सांगा नेर दुर्बा के इस बात का कि सांगा नेर विधान सबाई है और यहां से प्रदेश के मुख्या मुख्यमंत्री है और बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्री के जिले से उ उनके रिष्टेदार लोग जो वो खुद कहते हैं कि अम्मो के मंतरी के रिष्टार है वो लोग आते हैं यहां और कबजा करते हैं महिलाओं के साथ में प्लान के साथ में आते हैं लगबक 40-50 लोग सर्ये, होकी, लाट्या और यहां तक एक टैक्टर में ट्रोली में पत्थर पर के लाते हैं, प्लान के साथ में आते हैं कि इनके पूरुस अपने व्यापार पे बिजनिस पे जा चुके मैलाएं घर पे अके ली थी और उस वक्त में आके इन्होंने इस गट्णा को अंजाम दिया, जैसे कि माता जी बता रहे थे भी किस तरीके से इनको पीटा है, वी जागा जागा था, दूसरे प्रक्स में विरौध किया जिस पर मारकोट की गटना होई इनगे आपस में पूर। इस गटना पर पुरूंद पर पुरूंद प्रूंद पर पूंच गी थी, दो मुख्या आदमी थे प्रोपरटी औरे, उनको को महीं से रिक्पर लिया था, उ तो जिसके पास टाइटल है वो कबजा कर ने पुँचा था पहले ज़से कोई मामला इसमें तानी लेकिन ये टाइटल इनके पुरने टाइम से नहीं है जिसके पास कबजा है और दूसरा पक्स है उसने भी पर रिश्ट्री से जमीन खरी दिया ऐसा तो मैंने कोई वीडियो न हो लाइए लेकिन ट्राफिक की मुलिजोगे लेकिन तो सिभाई हो गया है